सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। तो इस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं 220F के बारे में, जिसको कि डिसकंटिन्यू कर दिया है इंडियन मार्केट के लिए। इंडियन मार्केट में जो है अभी प्रोडक्ट जो प्रोडक्शन है वो एंड कर दिया गया है, अभी जो है उसका प्रोडक्शन नहीं होगा क्योंकि इसको रिप्लेस कर दिया गया है all new Bajaj Pulsar F250 से। हालांकि जो है डिसकंटिन्यू वाला सीन होना था ये बाद में होना था, मतलब जो शोरूम्स में 250 पहुंच जाती एंड उसके बाद में थी डिमांड नहीं होती 220F की तो उसको डिसकंटिन्यू करना था, बट बजाज ने जो है इसको पहले ही कर दिया। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना कि बाद में डिसकंटिन्यू होनी थी, ये जो है वहीं पे बजाज के चाकन प्लांट में ही एक सवाल पूछा गया था कि 220F को डिसकंटिन्यू किया जाएगा या फिर नहीं, तो वहाँ पे जो है रिप्लाई यही मिला था कि यदि पब्लिक की तरफ से डिमांड नहीं आती है 250 के आने से तो हम उसको डिसकंटिन्यू करेंगे। बट अभी तो जो है इस लॉन्च ही हुई है 250 and I think bookings he start है फ़िलहाल, देखने के लिए भी नहीं है, डिस्प्ले में भी नहीं है अभी तो बाइक शोरूम्स में। तो अभी से डिसकंटिन्यू करना इसका आप बताओ क्या ये ठीक है या फिर नहीं। मेरे को लगता है कि यार अभी इनको थोड़ा सा और टाइम देना चाहिए था 220F को, या फिर 220F की ही कोई नई जनरेशन इनको लेके आनी चाहिए थी, because 250F और 220F में फ़र्क है, प्राइस का भी फ़र्क है लगभग 8000 रुपीज़ का, और 220F अभी भी जो है गाइस काफ़ी अच्छे लुक्स में थी, मतलब अभी भी जो है कुछ लोगों को वो काफ़ी अच्छी लगती थी comparing to all new F two fifty. काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि भाई इससे बढ़िया तो 220F ले लेंगे, ये वो ऐसा कुछ कमेंट करके आ रहे थे लोगों के, तो वो सब सीन है। और एक और चीज़ बता दूं, अपनी 220F की जो टॉप स्पीड है ना लगभग उतनी ही जो है जो है अपनी 250F है इसकी है, तो ज़्यादा फ़र्क तो नहीं था परफॉर्मेंस में, लेकिन हाँ पिकअप जो है कहीं ना कहीं 250F में अच्छा है और परफॉर्मेंस भी कहीं ना कहीं अच्छी है, और भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं। तो यहाँ पे जो है गाइस 250F यदि आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, और यदि जो 220F लेना चाह रहे थे उनके लिए जो अभी भी ऑप्शन है, because अभी भी काफ़ी सारी बाइक्स है यार शोरूम्स में, तो जाके बाय कर सकते हो। 1 2 3 महीने तक तो आपको आराम से देखने को मिल ही जाएगी। जो बड़े शोरूम्स है वहाँ पे आपको स्टॉक अभी भी देखने को मिलेगा। तो जो 220F लेने की सोच रहा है भाई जल्दी से ले लो, वरना बाद में मिलेगी नहीं, तो वो सीन है। यदि 250F आपको पसंद नहीं आई तो 220F ले सकते हो, स्टॉक ऑलरेडी शोरूम्स में अभी भी खड़ा हुआ है। तो ये जो है इस आज का अपडेट था कि 220F को जो है डिसकंटिन्यू कर दिया है। अब नीचे कमेंट करो जो भी 220F lovers हैं, या फिर जो लोग 250F को ना लेके 220F को रिकमेंड करना चाहते हैं, वो जो है नीचे कमेंट करके एक अच्छा सा जो अपना सजेशन जरूर दे कि भाई 220F ज़्यादा बेटर है या फिर 250F। एंड काफ़ी सारे ओनर्स भी होंगे 220F के जिनको कि काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा होगा, because भाई जब जो मॉडल हम चला रहे हैं और उसको डिसकंटिन्यू कर दिया जाता है ना, तो एक अलग सी मतलब नेगेटिव सी फीलिंग आती है कि यार ये क्या, तो वो सीन है। बट एक चीज़ है, जो नई 250F है उसको आप चला के देखना, अच्छी है वो भी चलाने में काफ़ी अच्छी, हमने चलाया है उसको, तो कमी कोई नहीं है उसमें भी। बट सीन ये हो गया ना कि यार वो 220F में होके भी वही परफॉर्मेंस दे रही थी, मतलब टॉप एंड वही दे रही थी, और ये 250 होके भी, तो वो कहीं ना कहीं जो है आपको कमी लगेगी। बट पिकअप में जो है इस दिन रात का फ़र्क है, जो जीरो टू हंड्रेड जाती है ना, मतलब पता नहीं चलता, ऐसे जाती है सेकंडों के हिसाब से, तो वो काफ़ी अच्छा पिकअप जो आपको देगी। बाकी इस यही एक बैड न्यूज़ थी। अभी वीडियो को डिसलाइक मत करना यार, because मैंने ये न्यूज़ आप तक पहुंचाई है, ना कि मैंने कोई <laughs> उसको डिसकंटिन्यू किया। तो मैंने कोई डिसकंटिन्यू नहीं किया है, आप जो है डिसलाइक मत करना वीडियो को, लाइक करके जाना। लाइक मैं रखता हूँ ओनली 2000 लाइक्स का। बाकी इस ये था कुछ आज की वीडियो में, अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all guys.